हेलो एवरीवन, आप देख रहे हैं Bollywood Kesari. अयान मुखर्जी की ड्रीम प्रोजेक्ट फिल्म ब्रह्मास्त्र का लोग सालों से इंतजार कर रहे थे और लोगों का ये इंतजार 9 सितंबर को खत्म भी हो गया। रिलीज के बाद से ही इस फिल्म को दर्शकों से मिले जुले रिस्पॉन्स देखने को मिल रहे हैं, लेकिन इस फिल्म में नेगेटिव किरदार निभाती नजर आई मौनी रॉय के काम की जमकर तारीफ हो रही है। इस फिल्म में मौनी रॉय जुनून के किरदार में नजर आई, जिसे लोगों ने खूब पसंद किया। फिल्म में उनके काम को देखते हुए अब ब्रह्मास्त्र के आगे आने वाले दोनों पार्ट्स में मौनी रॉय के फैंस तो उन्हें ही नेगेटिव किरदार में देखना पसंद करेंगे। ब्रह्मास्त्र पार्ट वन की कहानी का सस्पेंस जहां खत्म हुआ है, उसे देखने के बाद अब आगे की कहानी जानने के लिए लोग इसके अगले पार्ट का बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। अब ब्रह्मास्त्र पार्ट टू की कहानी क्या होगी ये तो हमें नहीं पता, लेकिन इसमें कोई शक नहीं कि मौनी रॉय के फैंस उन्हें ही जुनून के किरदार में इन पार्ट्स में देखना पसंद करेंगे। हाल ही में एक मीडिया इंटरव्यू में मौनी रॉय से उनके ब्रह्मास्त्र पार्ट टू में होने पर सवाल किया गया तो मौनी रॉय ने भी जवाब यही दिया कि वो तो यही चाहेंगी कि, कि ब्रह्मास्त्र के हर पार्ट में वो मौजूद रहे, लेकिन अब ब्रह्मास्त्र पार्ट टू और पार्ट थ्री में वो हैं या नहीं, इस सवाल का जवाब तो अस्त्रवर्स के मेकर यानी कि अयान मुखर्जी ही दे सकते हैं। इसके साथ साथ मौनी रॉय ने यह भी खुलासा किया कि पहले इस फिल्म के लिए उन्हें एक छोटा सा रोल ऑफर किया गया था, लेकिन इसके बाद उन्हें जुनून का ऑफर मिला जो कि ब्रह्मास्त्र पार्ट वन की मेन लीड विलन थी। ब्रह्मास्त्र पार्ट टू में मौनी रॉय के होने की उम्मीद फैंस इसलिए भी कर रहे हैं क्योंकि ब्रह्मास्त्र पार्ट वन में मौनी रॉय के किरदार यानी जुनून का अंत नहीं दिखाया गया है। इससे लोग यही मान रहे हैं कि ब्रह्मास्त्र के अगले पार्ट में देव और अमृता की कहानी में मौनी रॉय ही जुनून के किरदार में नजर आ सकती हैं। ब्रह्मास्त्र एक ट्रायोलॉजी फिल्म है जो कि तीन भागों में रिलीज होगी। इसका पहला पार्ट 9 सितंबर को सिनेमाघरों में रिलीज हो गया है, जिसमें कि शिवा और ईशा की कहानी दिखाई गई थी। पार्ट टू में अब देव और अमृता यानी कि शिवा के माता-पिता की कहानी दिखाई जाएगी। फिल्मी गलियारों में कई दिनों से खबर आ रही है कि इन किरदारों में रणवीर सिंह और दीपिका पादुकोण नजर आ सकते हैं, लेकिन अब इस बात में कितनी सच्चाई है ये तो वक्त आने पर ही पता चलेगा। फिलहाल तो मौनी रॉय के फैंस उन्हें ब्रह्मास्त्र के अगले पार्ट्स में देखने की उम्मीद कर रहे हैं। तो फिलहाल इस रिपोर्ट में इतना ही। बाकी बॉलीवुड और टीवी की दुनिया से जुड़ी हुई और भी लेटेस्ट अपडेट्स को जानने के लिए आप देखते रहिए Bollywood Kesari.